Hello everyone, I welcome you all to my YouTube channel. आज की हमारी इस वीडियो में हम william Shakespeare के बारे में पढ़ेंगे। तो william Shakespeare बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है क्योंकि हर एक इंग्लिश कॉम्पिटिटिव एग्जाम में इसमें से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं उनका लाइफ स्पैन जो था वो 1564 से 1660 तक था और उनका बोर्न हुआ था 23 अप्रैल 1564 को और बर्थ प्लेस उनकी इंग्लैंड थी एट स्ट्रैटफोर्ड अपॉन एवन। स्ट्रैटफोर्ड एक टाउन था और एवन जो है वो एक रिवर थी on the bank of Stratford situated. यहाँ पे ये टाउन सिचुएटेड था इस रिवर के किनारे पे। तो उनका जो बैप्टाइज्ड हुआ था वो 26 अप्रैल 1564 को हुआ था at Holy Trinity Church in Warwickshire. तो ऐसा कहते हैं कि उनके बर्थ से तीन दिन बाद उनका बैप्टाइज्ड हुआ था। तो उनकी जो डेथ हुई थी वो 23 अप्रैल 1660 को हुई थी in the reign of James one. उस टाइम पे जो किंग थे वो जेम्स वन थे और उनकी जो बर्थ डेट और उनकी डेथ डेट दोनों सेम है, तो आपको ये याद रखना इजी हो जाएगा। और उनकी जो डेथ है वो भी स्ट्रैटफोर्ड में ही हुई थी और उनको बरी किया गया था होली ट्रिनिटी चर्च में 25 अप्रैल को। उनकी मृत्यु के दो दिन बाद उनको बरी किया गया था और उनकी जो डेथ हुई थी वो 52 एज में हुई थी। अब बात करते हैं फैमिली बैकग्राउंड की, तो he was the third child and elder son. तो अपने एट सिबलिंग्स में से वो थर्ड चाइल्ड थे और एल्डर सन थे। It means कि उससे पहले दो बड़ी सिस्टर्स थी उसकी। उनके जो फादर थे जॉन शेक्सपियर, वो एक prosperous glove and leather merchant थे। मतलब उनका दस्ताने बनाने का काम था और वो एक चमड़े के व्यापारी थे और सक्सेसफुल बिजनेसमैन थे। तो 1565 में उनको आल्डरमैन इलेक्ट किया गया उनके टाउन का, और जो आल्डरमैन होते हैं वो मेयर से नीचे होते हैं, पर 1568 में उनको मेयर भी इलेक्ट कर लिया गया था स्ट्रैटफोर्ड में। उनकी मदर का नेम था मैरी आर्डन और उनकी जो वाइफ थी उसका नेम था एन हैथवे, जो कि 26 ईयर ओल्ड थी और शेक्सपियर से 8 इयर्स बड़ी थी वो। और उनकी जो मैरिज हुई थी वो नवंबर 1582 में हुई थी। उनके जो चिल्ड्रन थे सुसाना, जूडिथ एंड हेमनेट थे और सुसाना मई 1583 में उनकी मैरिज के सिक्स मंथ बाद ही इसका बर्थ हो गया था। और जूडिथ और हेमनेट दोनों ट्विंस थे जो कि 1585 में हुए थे और हेमनेट जो था वो 11 ईयर की एज में ही उसकी डेथ हो गई थी इन अगस्त 1596 में। तो जो शेक्सपियर की ग्रैंड मदर रिचर्ड थी वो भी एक फार्मर थी और उसके जो फादर इन लॉ थे वो भी उनका भी फार्मर का ऑक्यूपेशन था। और शेक्सपियर एक प्ले राइट थे तो वो एक ईयर में 200 पाउंड अर्न कर लेते थे। तो शेक्सपियर का एक फ्रेंड था हेमनेट, जो कि अपनी डेथ के टाइम पे उसके लिए 36 शिलिंग एंड 8 पेंस छोड़ के गया था।
और शेक्सपियर को 1585 में अरेस्ट भी किया गया था और उनका जो फर्स्ट फोलियो पब्लिश हुआ था वो 1623 में पब्लिश हुआ था। और 50 की एज में उनकी हेल्थ फॉल होनी स्टार्ट हो गई थी और उनकी डेथ के टू डेज़ बाद उनको बरी किया गया था। अब बात करते हैं उनकी एजुकेशन की, तो उन्होंने the local grammar school Stratford में ही जो स्कूल था वहाँ पे उन्होंने अपनी स्टडी की थी। और यहाँ पे उन्होंने थोड़ी सी लैटिन और थोड़ी सी ग्रीक भी लर्न की, जिसके लिए बाद में बेन जॉनसन ने उन्होंने उन, उनको रिडिक्यूल भी किया था by saying that he knows small Latin and less Greek. अब रॉबर्ट ग्रीन जो कि एक यूनिवर्सिटी विट थे और नेगेटिव क्रिटिक थे, उन्होंने शेक्सपियर के अगेंस्ट एक मलिशियस पैम्फलेट लिखा था जिसका टाइटल था a groat's worth of wit bought a million of repentance. तो उन्होंने इसमें शेक्सपियर को कहा था an upstart crow beautified with our feathers. तो उस टाइम पे जो यूनिवर्सिटी विट एग्जिस्टेंस में थे, जैसे कि रॉबर्ट ग्रीन ने, क्रिस्टोफर मार्लो एंड नेशी, तो ये इन्होंने इस पैम्फलेट में लिखा था कि ये जो शेक्सपियर नेम का अपस्टार्ट क्रो है ये हमसे ज़्यादा हमारे ब्लैंक वर्स को यूज़ कर रहा है, जिसके कारण उनको जेलेसी फील हुई। तो रॉबर्ट ग्रीने ने अपना पैम्फलेट उनके अगेंस्ट लिखा। तो ये जो रॉबर्ट ग्रीने थे ये एलिजाबेथन के टाइम पे एक पॉपुलर ड्रामेटिस्ट एंड पैम्फलेटर माने जाते थे। तो बेन जॉनसन ने उनको रिडिक्यूल किया था by saying that he know small Latin and less Greek. और जॉन रस्किन ने कहा था कि Shakespeare has only heroines no heroes. तो उन्होंने कहा कि उनके प्लेस में सिर्फ हीरोइंस ही होती हैं, हीरोज़ नहीं होते। और जो शेक्सपियर सोनेट रिकंसिडर्ड था वो सैमुअल बटलर ने लिखा था, उन्होंने इनके सोनेट्स को रिकंसिडर्ड किया था। अब हम शेक्सपियर के लाइफ में एक टर्निंग पॉइंट देखते हैं। तो ऐसा कहा जाता है कि उन्होंने स्ट्रैटफोर्ड को छोड़ दिया था क्योंकि उन पे एक आरोप लगा था कि उन्होंने थॉमस लूसी पार्क से हिरन को चुराया है, तो वो स्ट्रैटफोर्ड को छोड़ के लंदन में आ गए थे। तो स्कॉलर्स के द्वारा एज्यूम किया गया है कि जब वो लंदन में आए थे वो ईयर 1585 से 1592 के बीच में था। तो ऐसा कहा जाता है कि उनकी लाइफ का कोई भी पर्सनल रिकॉर्ड नहीं मिलता, कोई भी एग्जैक्ट डेट नहीं है, जो भी है स्कॉलर्स के द्वारा एज्यूम किया गया है। तो ये जो ईयर्स थे 1585 से 1592 के बीच में, इसके बीच में शेक्सपियर को कोई भी पर्सनल रिकॉर्ड नहीं मिलता कि वो कहाँ थे, उन्होंने क्या किया, उन्होंने क्या लिखा। तो इनको उनके लॉस्ट ईयर भी बोला जाता है। तो उसके बाद जब वो अपीयर हुए थे वो रॉबर्ट ग्रीने के पैम्फलेट में ही अपीयर हुए थे, जिसमें कि रॉबर्ट ग्रीने ने उनको लंदन एक्टर और as a playwright mention किया था और उनको अपस्टार्ट क्रो भी बोला था।
From 1594 Shakespeare wrote plays for the Lord Chamberlain's Men, a dramatic company. तो 1594 में शेक्सपियर ने प्लेस लिखे थे लॉर्ड चैम्बरलेन्स कंपनी के लिए। ये एक ड्रामेटिक कंपनी है जिसका नेम है लॉर्ड चैम्बरलेन्स मैन। और 1603 में किंग जेम्स के टाइम में इसका नाम बदल के द किंग्स मैन कंपनी रख दिया गया था, इसको रीनेम कर दिया गया था। तो उनकी थिएटर लाइफ की बात करें तो जब वो लंदन में आए थे तो उन्होंने जो ड्रामेटिक कंपनी ज्वाइन की थी, जिसको बाद में रीनेम करके द किंग्स मैन कर दिया गया था, तो उसका पहले जितना भी काम था वो सारा जेम्स बर्बस के द थिएटर में होता था। फिफ्टीन नाइन्टी सिक्स तक जितना भी उसका काम था वो द थिएटर में होता था, जो कि पहला परमानेंट थिएटर था। तो जेम्स बर्बस के थिएटर से पहले कोई भी थिएटर नहीं होता था, बस जो परफॉर्मेंस थे या एक्टर होते थे वो कोई भी एरिया चुन लेते थे और वहाँ पे अपनी परफॉर्मेंस देते थे। तो इस थिएटर के बाद उन्होंने यहाँ पे उन्होंने 1596 तक काम किया और बाद में उन्होंने the Swan and the Curtain एक थिएटर था, वहाँ पे वो अपनी परफॉर्मेंस देते थे अनटिल 1599 तक। तो इसके बाद जो था बहुत ही इम्पोर्टेंट थिएटर आता है, वो है Globe Theatre and it was built in 1599 at the bank of river Thames, जो कि थेम्स रिवर के किनारे पे था और इसको 1599 में बिल्ट किया गया था। अब शेक्सपियर ने इसके कुछ शेयर भी खरीदे थे और वो इस थिएटर के शेयर होल्डर भी बन गए थे। पर एक बार क्या हुआ कि हेनरी एट के परफॉर्मेंस के टाइम पे 1613 के टाइम में इसके जब हेनरी एट की परफॉर्मेंस होनी थी तो इसमें एक कैनन का यूज़ किया जाना था, तोप का यूज़ किया जाना था, तो उसके करके इसमें आग लग गई, जिसके कारण ये पूरा बर्न हो गया था और इसको 1614 में दोबारा बनाया गया था। नेक्स्ट है ब्लैक फ्रायर्स थिएटर। तो इस थिएटर को शेक्सपियर की जो कंपनी थी, ड्रामेटिक कंपनी, या जिसको रीनेम किया गया था द किंग्स मैन, उस कंपनी ने इस थिएटर को एक्वायर्ड कर लिया था या ऑक्यूपाई कर लिया था इन 1608 में। आगे जो उनके टोटल प्ले हैं वो 38 हैं और उनके प्ले में 5 एक्ट होते थे और उनके टोटल सोनेट 154 हैं। एंड हिस्टोरिकल प्लेस जो उन्होंने लिखे वो 18 लिखे एंड ट्रेजेडी 11 है उनकी और उनके लाइफ टाइम में 18 प्लेस पब्लिश हुए थे और उन्होंने 18 कॉमेडीज़ लिखी थी और उनकी 4 लॉन्ग लॉन्ग पोइम्स थी। और उनका लास्ट प्ले था ड्रामेटिक रोमांस और उनके प्लेस में 13 टाइम्स सुसाइड अकर हुआ है और उनकी जो ट्रेजेडीज़ हैं उनमें टोन और इफ़ेक्ट की परफेक्ट यूनिटी है। और उन्होंने अपनी रोमांटिक ट्रेजेडी जो है उसका जो कंसेप्ट बोरो किया है वो लिली से बोरो किया है। तो शेक्सपियर जो थे वो पोएटिक जस्टिस पे बिलीव नहीं करते थे और उनके जो कॉमेडी की सेटिंग थी वो सिटी लाइफ से अवे या दूर की थी।
और उनके जो प्लेस लिखे गए थे वो पब्लिकेशन से ज़्यादा परफॉर्मेंस के लिए लिखे गए थे। उनकी जो कॉमेडीज़ में इम्पॉर्टेंट करेक्टरिस्टिक्स हैं वो है मिस्टेकन आइडेंटिटी। इट मीन्स कि डिसगाइज करैक्टर, जैसे कि आपने देखा होगा Merchant of Venice, As You Like It में जो हीरोइंस है वो अपने आप को डिस्गाइज कर लेती है, तो उनके इम्पोर्टेंट करेक्टरिस्टिक है ये उनकी कॉमेडी की मिस्टेकन आइडेंटिटी। और जो उनके प्लेस में मेजर करैक्टर हैं वो मोस्टली सिंग करते हैं because they are suffering from mental illness.
अब हम डेट्स के अकॉर्डिंग उनके प्लेस देख लेते हैं, इससे कि आपको डेट्स को लर्न करना इजी हो जाएगा। तो 1594 से पहले के जो उनके प्लेस हैं वो है हेनरी सिक्स्थ, जिसके कि थर्ड पार्ट है, थ्री पार्ट हैं इसके, और ये 1589 से 92 के बीच में लिखा गया है। और रिचर्ड थर्ड, टाइटस एंड्रोनिकल्स जो कि 1592 से 93 के बीच में लिखा गया। Love's Labour's Lost, the Two Gentleman of Verona, the Comedy of Error 1590 से 94, द टैमिंग ऑफ श्रू। अब 1594 से 1597 के बीच में जो उनके प्लेस लिखे गए थे वो थे Romeo and Juliet, a Midsummer Night's Dream, Richard two, King John, the Merchant of Venice. 1597 से 1600 के बीच में जो प्ले लिखे गए थे वो थे Henry four part one and two, Henry fifth 1598 से 99 के बीच में, Much Ado About Nothing,
Merry Wives of Windsor ये एक फाइन कॉमेडी है, एज you like it जो कि 1599 से 1600 के बीच में लिखा गया। अब 1601 से 1608 के बीच में जो प्लेज लिखे गए वो थे Troilus and Cressida, Hamlet, Twelfth Night, Measure for Measure, All's Well That Ends Well, Othello, King Lear and Macbeth. After 1608, Pericles, Cymbeline, The Winter's Tale, The Tempest, Henry VII, and it was completed by Fletcher.
अब जो हमने प्लेस देखे हैं इसमें कौन से हिस्टोरिकल प्लेस हैं, कौन से ट्रेजेडीज़ हैं, कौन से कॉमेडीज़ हैं, कौन से प्रॉब्लम प्लेस हैं, इसको हम देख लेते हैं। अब इसमें जो हिस्टोरिकल प्लेस हैं वो है Henry six, Richard third, King John, Richard two, Henry fourth, Henry seventh, Henry fifth, Henry eighth. और जो रिचर्ड थर्ड और रिचर्ड टू थे ये मार्लो और पील से इन्फ्लुएंस्ड थे। अब जो उनकी ट्रेजेडीज थी वो थी Titus Andronicus, Romeo and Juliet, Julius Caesar, Hamlet, Othello, King Lear, Macbeth, Antony and Cleopatra, Cornelius, Times of Athens. और जो उनकी कॉमेडीज थी वो थी Comedy of Error, Taming of the Shrew,
The Two Gentleman of Verona, The Merchant of Venice, Much Ado About Nothing, As You Like It. अब उनके जो प्रॉब्लम प्लेज थे वो थे Troilus and Cressida, Measure for Measure, All's Well That Ends Well and It Concern with Social Political Issue. Tempest उनका लास्ट प्ले था और हेनरी उनका फर्स्ट प्ले था। अब बात करते हैं उनके ट्रेजिक कॉमेडी की, जिसमें ट्रेजिक और कॉमेडी दोनों मिक्स होती हैं, तो वो थे Winter's Tale, Tempest and Cymbeline. और उनकी अर्ली वर्क्स थी The Rape of Lucretia and Venus and Adonis. तो ये तो थे शेक्सपियर की biography और उनके वर्क। अब उनके works की समरी हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे, क्योंकि इसी वीडियो में, अ, ये काफ़ी लेंथी हो जाएगी वीडियो, तो इसकी वन बाय वन समरी हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तो if you like my video please subscribe my channel and share it with your friends. Have a great day.